Bigg Boss OTT season 3 के contestants की फाइनल लिस्ट आई सामने। एक का नाम सुन तो उड़ जाएंगे आपके होश। हेलो, आप देख रहे हैं First India Telly और मैं हूं आपके साथ Rajni Dubey. Bigg Boss OTT season 3 को लेकर काफी ज्यादा बuzz बना हुआ है और सिर्फ 9 दिन बचे हैं इसे आने में। अब ऐसे में आए दिन कंफर्म लिस्ट सामने आ रही है कि आखिर कौन-कौन होगा bigg boss ott season 3 का हिस्सा। इस साल salman khan शो को होस्ट नहीं करने वाले हैं, बल्कि अनिल कपूर अपना अंदाज दिखाते नजर आएंगे। ऐसे में कई सारे कंफ्यूजन बने हुए हैं कि आखिर शो कैसा होगा और कौन-कौन शो में होने वाला है शामिल। तो चलिए आपको बताते हैं कि आखिर इस सीजन में कौन-कौन धमाल मचाने के लिए आ रहा है और कौन-कौन से ऐसे नाम हैं जिसे सुनने के बाद आपके भी होश उड़ जाएंगे। वेल, सुनने में तो ये भी आया है कि सिंगर मीका सिंह को bigg boss ott season 3 के लिए अप्रोच किया गया है, लेकिन क्या आपको लगता है मीका सिंह का करियर इतना खराब चल रहा है कि वो bigg boss ott में आएंगे? ऐसा नहीं हो सकता। मुझे तो नहीं लगता कि मीका सिंह इस साल bigg boss ott season 3 में नजर आएंगे। तो वहीं दूसरा नाम सोनम खान का आ रहा है और इन्हें कंफर्म बताया जा रहा है। जी हाँ, सोनम खान नाइन्टीज़ की काफ़ी फेमस हीरोइन है और इनकी एंट्री पक्की मानी जा रही है। हर साल देखा जाता है कि कुछ पूजा भट्ट टाइप के लोगों को ये लोग एंट्री देते हैं। ऐसे में सोनम खान इस साल bigg boss ott season 3 में नजर आने वाली हैं। एक्टर जावेद जाफरी का नाम भी सामने आ रहा है, लेकिन लग रहा है कि जावेद जाफरी ने bigg boss ott season 3 का ऑफर ठुकरा दिया है। Actor Sana Sultan confirm contestant मानी जा रही हैं। जी हाँ, कहा जा रहा है कि उन्होंने bigg boss ott season 3 का कॉन्ट्रैक्ट साइन कर दिया है। तो वहीं टीवी एक्ट्रेस सना मकबूल का नाम भी कंफर्म माना जा रहा है कि सना मकबूल को अप्रोच किया गया था और उन्होंने bigg boss ott season 3 के लिए हाँ कह दिया है। तो वहीं तारक मेहता के टप्पू तो आपको याद ही होंगे ना। जी हाँ, हम लोग भव्या गांधी की बात कर रहे हैं। भव्या गांधी को भी bigg boss ott season 3 के लिए अप्रोच किया गया है और खबरों की माने तो उनकी एंट्री पक्की मानी जा रही है। तनुश्री दत्ता, जी हाँ, तनुश्री दत्ता को आपने Bollywood की कई फिल्मों में देखा होगा, लेकिन उनका करियर कुछ खास नहीं चल पाया। लेकिन कंट्रोवर्सी में उनका नाम हमेशा जुड़ा रहा, चाहे वो राखी सावंत को लेकर हो या फिर नाना पाटेकर को लेकर हो। तो ऐसे में तनुश्री दत्ता का नाम कंफर्म माना जा रहा है क्योंकि इनकी लाइफ काफ़ी कंट्रोवर्शियल है। तो वहीं मिमोह चक्रवर्ती का भी नाम सामने आ रहा है। जी हाँ, मिमोह चक्रवर्ती किसी प्रोजेक्ट में नजर नहीं आ रहे हैं, मिथुन चक्रवर्ती के बेटे हैं, इनका नाम भी सामने आ रहा है और कहा जा रहा है कि bigg boss ott season 3 में मिमो नजर आने वाले हैं। तो वहीं त्रिशला दत्त का भी नाम सामने आ रहा है। संजय दत्त की बेटी त्रिशला का भी नाम सामने आ रहा है, लेकिन उनका नाम कंफर्म नहीं बताया जा रहा है। तो वहीं social media influencer Vishal Pandey का नाम भी सामने आ रहा है और कहा जा रहा है कि इनकी एंट्री भी पक्की है। कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन का नाम भी सामने आ रहा है। वैसे तो उनका करियर काफी खास नहीं रहा, लेकिन अक्षय कुमार के साथ फिलहाल 1 फिलहाल 2 म्यूजिक वीडियो उनका काफी ज्यादा हिट रहा और अब कहा जा रहा है कि bigg boss ott season 3 में नए पहचान के लिए नूपुर को देखा जा सकता है, लेकिन अभी तक उनके तरफ से कोई भी कंफर्मेशन नहीं आया है। तो वहीं अनुपमा के बेटे का किरदार निभाने वाले सागर पारिख को भी अप्रोच किया गया है Bigg Boss OTT season 3 के लिए। जी हाँ, मैंने उनसे बातचीत की थी और कहा था कि अगर बिग बॉस में आपको जाने का मौका मिला तो क्या आप जाएंगे, तो उन्होंने कहा था क्यों नहीं, बिग बॉस में तो हर कोई जाना चाहता है। तो ऐसे में सागर पारिख का भी नाम कंफर्म माना जा रहा है कि वह बिग बॉस में नजर आ सकते हैं। तो वहीं दो ऐसे बड़े नाम हैं जिनके नाम पर काफ़ी सारी बातें हो रही हैं। जी हाँ, शहजादा धामी और शिवांगी जोशी। कहा जा रहा है कि Shivangi Joshi Bigg Boss OTT season 3 की कंफर्म कंटेस्टेंट मानी जा रही हैं, लेकिन अब तक इस पर कोई भी पक्की खबर नहीं आई है। तो वहीं शहजादा धामी को भी अप्रोच किया गया है। दोनों का कहीं ना कहीं से ये रिश्ता क्या कहलाता है से कनेक्शन है, दोनों उसके पार्ट रह चुके हैं और दोनों की लाइफ कहीं ना कहीं कंट्रोवर्सी से भी जुड़ी हुई है। तो अब देखना काफ़ी दिलचस्प होगा क्या शिवांगी जोशी और Shehzada Dhami Bigg Boss OTT season 3 में आएंगे, क्योंकि ये दो बड़े नाम हैं जिसे देखने के लिए ऑडियंस काफ़ी ज़्यादा बेकरार है और इसी की वजह से काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड भी है। अब देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा कि 9 दिन बाद कौन-कौन से चेहरे bigg boss OTT season 3 में नजर आते हैं और किसकी किसकी क्लास अनिल कपूर लगाते हैं। वेल, आप कितने एक्साइटेड हैं bigg boss OTT season 3 के लिए, हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।